कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, स्वागत है आपका Prime TV पर श्वेता के साथ में। आप देख रहे हैं प्रोग्राम शख्सियत, जिसमें हर बार आप जानते ही है कि हम कोई ना कोई शख्सियत को आपके समक्ष लेकर आते हैं। ऐसे ही आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है जीतू सिंह यादव यानी जीतू जी, जो कि Lucknow Bar Association के महामंत्री हैं। आज इनसे इनकी जर्नी पर बात करेंगे और इनसे जानेंगे कि इनका आज तक का सफर कैसा रहा। तो आइए सीधे बात करते हैं जीतू सिंह यादव जी से।
भारतीय जनता पार्टी हमेशा ये कहती है।
सर, आपका हमारे Prime TV के शो शख्सियत में बहुत बहुत स्वागत है। सर, हम लोग हर बार अपने इस प्रोग्राम शख्सियत में हर बार एक शख्सियत से बात करते हैं, उनकी जर्नी पर बात करते हैं। तो आज हम आपकी जर्नी के बारे में जानना पा- चाहेंगे और सबसे पहले हम जानना चाहेंगे आप अपने थोड़ा सा फैमिली बैकग्राउंड और अपने पारिवारिक परिवेश के बारे में थोड़ा सा हमें बताएं कि किस तरीके का आपका पारिवारिक परिवेश था।
हम, हमारे पूज्य पिताजी, हमारे पूज्य माताजी एक छोटे से कमरे, आठ बाई आठ के कमरे, किराए के मकान में पिताजी रहते थे। हम लोग उसी कमरे में पैदा हुए। हमारे पिताजी मजदूरी किया करते थे, माँ घरेलू महिला थी। हम लोग परिवार में पांच लोग थे, एक बड़ी बहन, एक बड़े भाई जो शायद हम लोगों को छोड़ के चले गए थे। उसके बाद थर्ड नंबर पे हम, फिर हमसे छोटा हमारा छोटा भाई, फिर एक छोटी बहन। साठ साल तक हम लोग किराएदार रहे। फिर उसके बाद जिस मकान में हम लोग किराएदार थे उस मकान मालिक ने पिताजी को वही मकान उनको दिया कि आप लोग, आपके बच्चे यहाँ जन्मे हैं, आप लोग यहीं रहिए। उन्हीं के आशीर्वाद से फिर वो मकान माता जी के नाम हुआ।
अच्छा जीतू जी, ये बताइए कि आप वकालत में किस समय आए? आपका वकालत का आपने कब से शुरू की थी, की ये वकालत?
उन्नीस सौ निन्यानवे में हमारा रजिस्ट्रेशन हो गया था और 2002 में मैं Lucknow Bar Association अपने सीनियर्स हमारे संतोष यादव जी जो लखनऊ बार के पूर्व महामंत्री रहे, उन्हीं के साथ मैंने वकालत शुरू की। 2007 में मैंने कार्यकारिणी अध्यक्ष का चुनाव जीता। फिर 2010-11 में Lucknow Bar Association में वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव जीता। फिर 2016-17 में एक बड़ा पद जो लखनऊ बार की गरिमा से जुड़ा था, महामंत्री का पद प्राप्त किया। और फिर उन्नीस बीस मैं आपके सामने हूँ, लखनऊ बार के महामंत्री पद पर हूँ। और 2002 से आज तक का जो हमारा सफ़र है वो अधिवक्ताओं के दर्द से जुड़ा हुआ है। 24 घंटा अधिवक्ताओं की सेवा करना, उनके परिवार के हर माता पिता हो, भाई बहन हो या स्वयं अधिवक्ता हो, का दुख कैसे दूर हो, ये दर्द मुझसे जुड़ा है। चाहे रात को ट्रामा हो, लारी हो, कुनमेरी हो, कोई भी अधिवक्ता परिवार की बहन, बेटी, पत्नी को कोई भी तकलीफ होती है, माता पिता को कोई तकलीफ होती है, तो मैं हमेशा तत्काल पहुंचकर उनके दर्द को दूर करता हूं।
अच्छा जीतू जी, आपको वकीलों का डायल हंड्रेड कहा जाता है, ऐसा क्यों कहा जाता है?
मैंने कहा ना कि वकीलों का डायल हंड्रेड हमने नहीं अपने आप से रखा नाम, ये अधिवक्ताओं ने स्वयं नाम रखा है कि जीतू जी अधिवक्ताओं के डायल हंड्रेड हैं। जैसे समाज के लिए हंड्रेड डायल थी, वैसे अधिवक्ताओं के डायल हंड्रेड जीतू जी हैं। लोगों ने प्यार से ये नाम रखा है। अभी कुछ दिन पहले माननीय अखिलेश यादव जी ने धरती पुत्र कहे जाने वाले माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने और बहुत से कैबिनेट मंत्री रहे। जो पुस्तक हमारे ऊपर लिखी गई अधिवक्ताओं के डायल हंड्रेड, उस पुस्तक का विमोचन माननीय अखिलेश यादव जी के द्वारा, माननीय नेताजी के द्वारा किया गया। और इतिहास जो लिखता है, पुस्तक उसी के ऊपर लिखी जाती है। हमारा अपना इतिहास है, संघर्षों का इतिहास है। छात्र जीवन से जब मैंने प्राइमरी में शिक्षा ग्रहण की तब गरीबी थी, जब हायर एजुकेशन में गए तो भी गरीबी थी। धीरे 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 हमने बहुत संघर्ष किया। उस संघर्ष में हमारी ईमानदारी है। अगर किसी पल, किसी क्षण किसी अधिवक्ता ने याद किया या समाज के किसी व्यक्ति ने याद किया, मैंने पहुंचकर उसकी मदद की। हमारे ब्लड में है मदद करना, हमारे ब्लड में है और मैं मदद कर रहा हूँ। जब तक मैं धरती पर रहूँगा मैं मदद करता रहूँगा, यही मैंने सीखा है।
अच्छा जीतू जी, मैं आपसे एक और चीज़ है कि जैसे आप वकालत में हैं तो वकालत में रहते रहते समाज सेवा और राजनीति कैसे कर पाते हैं, किस तरीके से आप उन सभी में अपना सामंजस्य बिठाते हैं?
बहुत अच्छी बात आपने पूछी। छात्र जीवन से मैंने जब हमारा बी ए वन में एडमिशन हुआ तो उस समय हमारे परम आदरणीय परम श्रद्धेय राकेश सिंह राणा जी महामंत्री थे लखनऊ विश्वविद्यालय के। मैंने उन्हीं का आशीर्वाद प्राप्त किया और छात्र जीवन का एक बड़ा संघर्ष रहा हमारा। जब राणा भाई साहब महामंत्री बन गए, अध्यक्ष बन गए, उसके बाद मैंने चौरानवे पंचानवे में मैंने चुनाव लड़ा उपाध्यक्ष पद का। मैं कुछ वोटों से हार गया, हो सकता उस वो समय हमारा ना रहा हो। मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा, मैं आगे बढ़ता चला गया। लखनऊ विश्वविद्यालय में चाहे किसी भाई का एडमिशन हो, किसी बहन का एडमिशन हो, जो एडमिशन अध्यक्ष मंत्री नहीं करा पाते थे वो एडमिशन मैं कराता था, मैं पेल लेता था। उसी का आशीर्वाद है कि उन्हीं के माता-पिता, जब मैं बार में आया तो बहुत से लोग विश्वविद्यालय के हमारे बार में आए, बार में पंजीकृत है और उन्हीं के आशीर्वाद से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। और आज भी मैं 24 घंटा, मैं नित्य सुबह 6 बजे बिस्तर छोड़ देता हूँ और रात एक दो बजे तक मैं लोगों की सेवा करता हूँ। आप किसी पल हमें याद करिए, हमारा फ़ोन नंबर है nine eight three nine zero nine three six eight four. किसी पल मुझे याद करिए, आप के पास जो भी संस्था हो आप पूछ सकती हैं कि समाज में कौन किसका फ़ोन तत्काल उठता है।
जी।
अधिवक्ताओं में है, बहुत से लीडर है, हमारे आदरणीय महामंत्री हैं, अध्यक्ष हैं, मगर 24 घंटा जो सेवा भाव है वो हम में है।
जी, ये तो बहुत ही अच्छी बात आपने बताई कि आप एक सेवा भाव के माध्यम से मतलब आप तीनों चीज़ों में अपना सामंजस्य की राजनीति भी बेहतर तरीके से कर पा रहे हैं और वकालत भी कर रहे हैं और समाज सेवा भी आप लगातार कर रहे हैं कि और आपने ये भी बोला कि आ, कोई भी किसी भी समय आपको अगर फ़ोन कर ले तब भी आपका फ़ोन ज़रूर उठता है और आप उसकी सेवा करते हैं। आप उसकी सेवा ला-
नहीं, ये बात सही है। मैं मध्य क्षेत्र का बेटा हूँ, मैं जन्मा हूँ और उसी क्षेत्र से मैं तैयारी कर रहा हूँ मध्य विधानसभा की। सबको मौका मिला है। अगर माननीय अखिलेश जी मुझे टिकट देते हैं तो मध्य विधानसभा को कद्दावर बेटा मिलेगा। कभी किसी माता पिता भाई बहन के आंख में आंसू नहीं आएगा। ये हमारे लफ्ज़ है, आप पता कर लीजिए कोई भी एजेंसी लगा करके। इस समय सिर्फ एक ही लहर चल रही है मध्य विधानसभा में, या तो शीत लहर चल रही है या जीतू यादव लहर चल रही है। आप पता कर लीजिए अपने जो भी आपके एजेंसियां हों जिस पे आपका विश्वास हो। ये बात मैं आपसे कह रहा हूँ, आप माननीय तक पहुँचाएं।
अच्छा जीतू जी, आप अ, Lucknow Bar Association के एक महामंत्री हैं और जिस तरीके आपने बताया अभी, तो वो महामंत्री का सफर आपका कैसा रहा?
जब मैं 2016-17 में मैंने पर्चा दाखिल किया तो मुझे विश्वास नहीं था कि जिस व्यक्ति के सामने मैं पर्चा दाखिल कर रहा हूं वो Lucknow Bar Association के सबसे कद्दावर व्यक्ति थे। और फिर माता जी का आशीर्वाद हमारे साथ था। माता जी हमें छोड़ के चली गई थी, उनका आशीर्वाद था, हमारे पिताजी का आशीर्वाद था। और जो मैंने संघर्ष किया है, संघर्ष भी दो तरह का होता है, एक लोग संघर्ष दिखाते हैं और एक लोग संघर्ष करते हैं। हम लोगों ने संघर्ष किया है और पूरी ईमानदारी से किया है। वही ईमानदारी का आशीर्वाद लेके, छात्र जीवन का आशीर्वाद लेकर के मैं 2016-17 में भारी मतों से महामंत्री का चुनाव जीता। उस समय समाजवादी पार्टी गवर्नमेंट थी, बहुत बड़ा चुनाव जीता। मैं रात को जब चुनाव जीत के घर गया तो मैं अपने पलंग पे बैठे बैठे रात को दो बजे मैं सोच रहा था कि इतना बड़ा चुनाव इतनी महान हस्ती के सामने मैं जीता, जिसके सामने आज तक किसी ने पर्चा दाखिल करने की हिम्मत नहीं जुटाई थी। मैंने उस व्यक्ति को भारी मतों से हराया, 609 वोट से हराया और इतिहास के पन्ने पे मैंने अपना नाम रखा। उसके बाद एक बार तो चुनाव आदमी अपने संघर्ष से जीतता है, मगर दोबारा जब उन्नीस बीस में मैं चुनाव लड़ा तो हमारे विरोधी भी बहुत थे। विरोध उसी का होता है जो ताकतवर होता है, जिसका इतिहास होता है। विरोध करने वालों की संख्या भी अच्छी थी, मगर प्यार करने वालों की संख्या इतनी ज़्यादा थी कि विरोध बहुत छोटा पड़ गया। हमारा नामांकन हुआ, वोट पड़े और माननीय वर्तमान सरकार के जो भी कैबिनेट मंत्री रहे हों, जो भी काबीना मंत्री रहे हों, उन लोगों को मालूम हुआ कि जीतू यादव भारी मतों से चुनाव जीत रहे हैं, तो हमारी काउंटिंग रोक दी। फिर मैं उच्च न्यायालय के समक्ष गया तो उच्च न्यायालय से चार महीने बाद हमारी काउंटिंग का आदेश हुआ। फिर मैं वहां से सात सौ वोटों से चुनाव जीता। अब देखिए हमारा इतिहास, संघर्ष भरा इतिहास है, जिसमें जज्बा है लोगों की मदद करने का। मैंने कहा नहीं कि मैं मध्य विधानसभा का बेटा हूं, मैंने पर्चा दाखिल किया है और मध्य विधानसभा की जनता की आंख में कभी आंसू नहीं आएगा। माता पिता, भाई बहन, बेटे, अधिवक्ता का परिवार हो, चाहे समाज का परिवार हो, किसी की आंख में आंसू नहीं आएगा। ये हमारे लफ्ज है और यही हमारा संघर्ष है और मैं संघर्ष कर रहा हूं।
अच्छा जीतू जी, कई बार ऐसा भी सुनने के लिए मिला है कि आप लोगों के हक की लड़ाई की वजह से कई बार जेल भी आपका जाना हुआ है।
हाँ, सही सुना आपने।
जी, तो कौन सी वो लड़ाई रही, मतलब किस तरीके की लड़ाई रही जिसके जिसके चलते आपने
अभी आपने छात्र जीवन में मैं जेल गया, मैं सात दिन जेल में रहा।
जी।
अधिवक्ताओं की समस्याओं को लेकर के मैं जेल गया। वीरेंद्र भाटिया जी के साथ मैं जेल गया, जो हमारे राज्यसभा सदस्य रहे, राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे, स्वर्गीय वीरेंद्र भाटिया जी के साथ मैं जेल गया। फिर इतनी बड़ी विविधा अस्तित्व की लड़ाई थी सीएनआरसी में, मैंने उनकी मदद की। उसमें भी अधिवक्ताओं के परिवार, भाई बहन सभी के ऊपर इस राजा की हुकूमत ने जब कह ढाया तो मैंने मदद की।
और उसके बाद मैं बहत्तर घंटे जेल में रहा। उसके बाद रिहाई हुई और रिहाई भी ऐसी हुई कि सुबह छः से ले छः बजे से लोग ढोल मजीरा नागड़ा भांगड़ा सब लेके पहुंच गए थे। हुजूम था। इस भाई को प्यार करने वालों की संख्या इतनी थी कि सरकार भी चारों तरफ से देख रही थी, उनकी लाइव देख रही थी कि जीतू जी के साथ कितने ढोल मजीरे हैं, कितने अधिवक्ता के परिवार के लोग हैं। मैं रो रहा था उनके प्यार को देख करके। और जेल वही लोग जाते हैं जिनका अपना इतिहास होता है, नेता वही बनते हैं जिनमें संघर्ष करने की क्षमता होती है। और मैं अगर मध्य विधानसभा से माननीय अखिलेश जी ने टिकट दिया और मैं चुनाव जीतूंगा, दस लाख परसेंट चुनाव जीतूंगा, ये मैं कह रहा हूं। कोई भी प्रत्याशी हो, किसी भी पार्टी हो, चुनाव जीत के मैं आऊंगा। और चुनाव जीतने के बाद इतिहास के पन्ने पे मध्य विधानसभा का नाम होगा। आप देख लीजिए, पांच सालों में, तीन सालों से तो मैं देख रहा हूं सड़क सड़कें तीन सालों से बना नहीं पाए, कोरोना काल हो चाहे कोई काल हो। अभी कुछ ही दिन पहले सड़कों के गड्ढे भरे गए हैं। मैं तो देख रहा हूं चौबीस घंटा समस्या है।
अच्छा जीतू जी, जिस तरीके से आप अभी आप सरकार के कामों की बात कर रहे हैं, हम जैसे आप सपा सरकार से जुड़े हुए हैं और वैसे ही अगर हम जैसे कार्यकाल की बात कर रहे हैं, जैसे आप अभी गिना रहे हैं उनके कार्यकाल के बारे में, तो अगर हम आपको एक नंबर देने की बात कहेंगे कि आप उस मौजूदा सरकार को, आप उनकी सरकार के कार्यकाल को कितना नंबर देना चाहेंगे?
हम कोई नंबर नहीं देंगे, ये झूठी सरकार है। इस राजा की हुकूमत ने त्राही त्राही माम मचा रखा है। आप देखिए, छात्र हो, किसान हो, नौजवान हो, अल्पसंख्यक हो, अधिवक्ता हो, आप पूछिए इस सरकार से क्या काम किए। आप तो सच का आईना है, समाज का प्रथम पर्याय है, आपको स्वयं मालूम होना चाहिए। आप जो आईना दिखाती है दूसरे दिन पुलिस पहुंच जाती है। ईडी कब है? उन ईडी तो उनके हाथ में है। आप देखिए, अगर सौ चैनल होंगे जिसमें निन्यानवे चैनल उनके होंगे, वो जो कहते हैं वही बोलते हैं। आप देखिए कोरोना में लाशें गंगा माँ की नदी में बहाई गई। इतिहास का पन्ना ये सच है, इस धरती पे पहली बार देखने को मिला है। लाशें बहाई जा रही हैं और एक के ऊपर एक के ऊपर लकड़ी लगा करके लाशें जलाई जा रही हैं। आप बताइए, ना ऑक्सीजन मिली ना बेड मिले।
भाई आप तो सब कुछ जानती है, भाई मीडिया से कुछ छुपा थोड़ी ना है। कोरोना में इन लोगों ने पूरी तरह से, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो चाहे कोई वर्ग के लोग हो, किसी को भी ऑक्सीजन नहीं मिली, किसी को दवाई नहीं मिली, किसी को सही बेड नहीं मिले, किसी डॉक्टर ने पूछा तक नहीं। आप बताइए, इस सरकार ने कुछ किया हो? इससे पहले की सरकार देख लीजिए, पांच साल पहले चली जाइए, कितनी अच्छी सरकार थी। माननीय अखिलेश जी ने क्या नहीं किया? किसानों को लाभ, छात्रों को लैपटॉप, कन्या विद्याधन, विधवाओं को पेंशन, नौजवानों को नौकरी, महिलाओं को अलग सुविधा, IT city, metro. आप जीवन में सपना मैंने देखा था कि सत्तर फीट नीचे क्या मेट्रो चल पाएगी? भाई हम लोग भी इंसान हैं। और देखिए माननीय अखिलेश जी ने सपना देखा, पूरा कर दिया। आगरा एक्सप्रेस वे आपको दिल्ली जाने के लिए ग्यारह घंटे लगते थे, आप जाइए चार घंटे में दिल्ली पहुंच जाइए। मेदांता जैसा हॉस्पिटल माननीय अखिलेश जी ने दिया। रिवर ट्रीटमेंट प्लांट इतना बढ़िया प्लांट बना भैया दे रहे थे, आ, आने वाली सरकार कुछ नहीं कर पाई, खाली फीता काट रही है और उसी पे अपना बोर्ड लगा रही है।
अच्छा जीतू
इतना बढ़िया माननीय अखिलेश जी ने लोक भवन बनाया, माँ अटल बिहारी वाजपेयी जी की मूर्ति लगा दी वहां। आप देखिए भाई, आपके समक्ष तो है ही है। इतना बड़ा इकानाइट स्टेडियम बनाया, वहां फीता काट के अपना नाम लगा दिया। अरे कुछ अच्छा काम करो, कौन सा ऐसा काम किया मुझे बताएं।
अच्छा जीतू जीतू जी, जैसा उन्होंने बोला, जैसे आप अभी आप, अ, विकास कार्यों की बात कर रहे हैं कि अखिलेश सरकार में इतने सारे विकास कार्य हुए हैं, फिलहाल अभी अभी हाल ही में कुछ सड़कों पे कुछ होर्डिंग्स देखने के लिए मिली थी जिसमें उन्होंने म-, मौजूदा सरकार ने दो, दो तस्वीरें उसमें उन्होंने साझा की हैं कि 2017 से पहले ये हुआ करता था और 2017 के बाद ये विकास कार्य हुए हैं। ऐसे कई अलग-अलग जगह पे उन्होंने होर्डिंग्स लगाए, इस पे क्या कहेंगे?
देखिए उनकी सरकार है, वो जिसकी चाहे फोटो लगा सकते हैं। उनकी नजर में हर व्यक्ति आतंकवादी है।
उनकी नज़र में, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, अगर किसान अपनी आवाज़ उठाए तो गाड़ी के पहिए चढ़ाकर उनको मौत दी जाएगी। आप देखिए, बारह चौदह महीने हो गए किसान रो रहा था, बच्चे मर गए, पत्नियां मर गई, बुजुर्ग इस धरती से छोड़ के चले गए। इतना अत्याचार कि अपनी इस लोकतंत्र में आवाज उठाने के लिए आवाज को कुचल रहे हैं, ये तो आज तक मैंने देखा ही नहीं। इस राजा की हुकूमत में जिस तरह से इस समाज को प्रताड़ित किया जा रहा है, यही समाज 2022 में 10 तारीख को, 10 मार्च को इतिहास का पन्ना माननीय अखिलेश जी को मुख्यमंत्री के रूप में वही पन्ना लिखा जाएगा, 10 मार्च। ये आपको भी मालूम है, मगर आप इसलिए नहीं सच दिखा सकती है क्योंकि आपके ऊपर ईडी उडी का भय है। अबे आपको ज्यादा ज्यादा बोलेंगी तो अभी पुलिस आपके घर पहुंच जाएगी। इस समय भय है, भय, यह भय मुक्त समाज की स्थापना होनी है, इसलिए माननीय अखिलेश जी को लाना बहुत जरूरी है। आपसे भी हमारा निवेदन है, समस्त पत्राचार, समस्त न्यूज चैनल से हमारा निवेदन है कि सच दिखाइए। अगर सच आप नहीं दिखाएंगे तो शायद जीवन में जी नहीं पाएंगे, क्योंकि आपको अपने बच्चों को देखना है, अपने पत्नी को देखना है। सच आप ही दिखा सकते हैं, जो सच दिखाएंगे वही इस धरती पर राज करेंगे, वरना राजा की हुकूमत एक ऐसा डंडा उसके हाथ में है जिसको मारते हैं वो धरती के नीचे जाते हैं। एक ही आवाज है, ठोक दो।
अच्छा जीतू जी, अभी आप जैसे लखनऊ मध्य विधानसभा से अपनी दावेदारी कर रहे हैं और इस समय मौजूदा जो विधायक हैं वो एक मंत्री भी हैं, साथ में अधिवक्ता भी हैं, तो आपको लगता है कि उस मध्य विधानसभा में कुछ विकास कार्य हुए हैं और क्या स्थिति है अधिवक्ताओं की?
आप अपनी एक टीम लगा लीजिए मध्य विधानसभा क्षेत्र में, आपको मालूम हो जाएगा कि मध्य विधानसभा में कार्य हुए हैं या नहीं हुए। मैं जनता से पूछना चाहता हूं कि पूरे प्रदेश में जब योगी जी ने कोई काम नहीं किया तो विधायक तो ना के बराबर है। एक राकेश जी हैं, वो कहते हैं हम आप फोन नहीं उठाते हैं, सरकार हमारी सुन नहीं रही, थानेदार हमारी सुन नहीं रहे, तो मैं किसकी बात करूं? कोरोना में देखिए कुछ लोगों ने कहा कि सीएमओ साहब हमारा फोन नहीं उठा रहे, कैबिनेट मंत्री लोगों ने कहा, नाम नहीं लेंगे आप पता कर लीजिए, कैबिनेट मंत्रियों ने कहा कि सीएमओ साहब हमारा फोन नहीं उठा रहे हैं, आप क्यों नहीं उठा रहे? तो उनसे पूछिए।
कि वो अपनी मेहनत से नहीं जीत के आए हैं। अगर अपनी मेहनत से जीत के आते तो सीमो सीमो तो छोड़िए, सीमो के परिवार के लोग फोन उठाते। हाँ, ये सच है कि अगर माननीय अखिलेश जी ने हम नौजवान को टिकट दिया तो मध्य विधानसभा की हर जनता का दुख दूर करेंगे, माता पिता के आंख में आंसू नहीं आएंगे, बच्चों को अच्छी शिक्षा और बहनों को इस भाई का आशीर्वाद मिलेगा, बुजुर्गों की मैं सेवा करूंगा, बढ़िया सड़कें होंगी, बढ़िया पानी होगा, स्वच्छ वातावरण होगा और अधिवक्ताओं के लिए विशेष सुविधा होगी, क्योंकि अधिवक्ता तो मेरी आत्मा में है। हर अधिवक्ता के दिल, दिल में जीतू यादव का पत्थर रखा है। आप दिखाइए, इतना हमने कोई भी निर्माण क्या कराया, मैंने पत्थर नहीं लगाया, हमारा पत्थर अधिवक्ता के दिलों में है जिस पे लिखा है जीतू यादव जिंदाबाद। बस माननीय जी अखिलेश जी से हमारा हाथ जोड़ के निवेदन है कि एक मौका हम जैसे नौजवान को भी दे, क्योंकि लखनऊ जनपद में बाईस हजार एडवोकेट का परिवार, माता पिता, भाई बहन, बेटी, स्वयं माँ मिला के साठ पैंसठ हजार लोग लखनऊ जनपद में अधिवक्ता का परिवार निवास करता है। उन्हीं का आशीर्वाद है मैं दोबारा मंत्री बना हूँ। ऐसे तो चार पद पर है, दो हज़ार सात में कार्यकारिणी अध्यक्ष, दो हज़ार दस ग्यारह में उपाध्यक्ष, सोलह सत्रह में कद्दावर महामंत्री के रूप में, फिर उसके बाद वर्तमान में महामंत्री हूँ। तो हमारी कार्यशैली और कथनी करनी में कोई अंतर नहीं है। मैं जो कहता हूँ वही करता हूँ। और चौबीस घंटा डायल हंड्रेड नाम दिया गया है, चौबीस घंटा डायल हंड्रेड की सेवा। समाज का डायल हंड्रेड अखिलेश जी ने दिया था और अधिवक्ताओं का डायल हंड्रेड हमारे सीएम ने दिया है। तभी तो मुझे लोग डायल हंड्रेड के रूप में कभी कभार याद करते हैं कि अधिवक्ताओं का डायल हंड्रेड जीतू यादव। अब मैं समाज का बन जाऊंगा डायल हंड्रेड। मौका मिले दीजिए, सबको मौका मिला है और मुझे भी मौका मिलेगा। और जैसे मौका मिला समाज का डायल हंड्रेड मैं बन जाऊंगा और खूब सेवा करूंगा। मध्य विधानसभा की जनता जो है इस बेटे को जीवन में नहीं भुला पाएगी, क्योंकि चौबीस घंटा सेवा करने का भाव हमारे हृदय में है। मैं समाज की सेवा करना चाहता हूं और उन्हीं का आशीर्वाद लेके मैं मध्य विधानसभा में चुनाव रहा हूं।
अच्छा जीतू जी, अ, जैसे मौजूदा सरकार हमेशा ये कहती है कि हम विकास कार्य कर रहे हैं, लेकिन जब अखिलेश यादव जी से बात की जाती है तो वो कहते हैं कि सिर्फ जुमलेबाजी हो रही है। इस पे आप क्या कहेंगे?
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जो कह रहे हैं सही कह रहे हैं, सिर्फ जुमलेबाजी है, कोई काम नहीं कर रहे। भाई तीन साल से तो हमें लगता है लखनऊ में गड्ढा ही नहीं भरा गया, कोई काम नहीं किया। माननीय अखिलेश जी के जितने भी कार थे उन्हीं पे अपना पत्थर लगा करके सिर्फ फीता काटा है, कोई भी काम नहीं किए। और हमसे बेहतर तो हमारे मीडिया के लोग जानते हैं, आप लोग सच दिखाइए, ये काम आपका है, क्योंकि लोकतंत्र में चौथा स्तंभ आपको माना गया है। हम तो अपना काम कर रहे हैं, मगर आप अगर सच समाज में ले जाएंगे तो योगी बाबा जी का सच सामने आएगा। जब सच सामने आएगा तो 2022 में माननीय अखिलेश जी की गवर्नमेंट बनेगी। सच दिखाने का काम आप करें, हम तो अपना काम कर ही रहे हैं।
अच्छा जीतू जी, 2022 का जो विधानसभा का जो चुनाव है, जिसमें आप लखनऊ विद-, मध्य विधानसभा से दावेदारी की उम्मीद कर रहे हैं, अगर उसमें आपको मौका दिया जाएगा तो आप किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच में उतरेंगे?
माननीय अखिलेश जी ने अगर हम जैसे नौजवान जो लखनऊ बार के, के महामंत्री पद पर दोबारा, एक बड़ा लंबा सफ़र है हमारा, छात्र जीवन का इतिहास रहा है, उसके बाद अधिवक्ताओं का दर्द दूर करने का जो हमारा इतिहास रहा है, उन्हीं के आशीर्वाद से मैं इतना बड़ा पद दोबारा पाया हूँ और मैं मध्य विधानसभा में तैयारी कर रहा हूँ और मध्य विधानसभा की जनता को एक बड़ा विश्वास दूंगा। मैं वो काम करूंगा जो शायद आज तक किसी नेता ने ना किया हो, और खासकर मध्य विधानसभा की जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि नेता ना चुनिएगा, आप एक गरीब बेटा चुनिएगा जो सदैव आपके बीच में रहे और आपका दुख दूर करे। आप एक बेटा चुनिएगा, जैसा कि मैं आपका बेटा हूं। स्वच्छ पानी, स्वच्छ सफाई, स्वच्छ वातावरण, नौकरी, अधिवक्ताओं के लिए एक विशेष सुविधा, सेंट्रल बार हो, चाहे लखनऊ बार हो, चाहे तहसील बार हो, चाहे अवध बार हो, अधिवक्ताओं के लिए एक विशेष सुविधा देंगे हम, जो आज तक किसी सरकार में न दी गई हो। ये विश्वास रखिए, हमारे मन में है। बस माननीय जी का आशीर्वाद मुझे मिल जाए, उसके बाद जनता का आशीर्वाद मिल जाए, मैं, मैं ये चाहता हूँ।
आखिर में जीतू जी, हम चाहेंगे कि आप हमारे Prime TV के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
मैं इस Prime TV को ढेर सारी बधाई देना चाहता हूँ कि आपके द्वारा समाज को सच दिखाया जाता है, और जब सब सच दिखाया जाता है तो समाज जागृत होता है। और मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ इस चैनल को कि जीवन में हमसे जो भी आपने सोचा नहीं होगा, जो भी मदद करेंगे मैं इस चैनल को 24 घंटा मदद दूंगा। इस चैनल का सम्मान बढ़ेगा। आपसे मैं हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं कि मध्य विधानसभा में जाकर एक बार आप पूछे जरूर कि मध्य विधानसभा की जनता समाजवादी पार्टी से किसको लड़ना चाहती है। जब आप सच माननीय अखिलेश जी के सामने रखेंगे तो सीट भारी मतों से जीत के आएगी। यही हमारा निवेदन है। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया Prime TV के शो शख्सियत में अपना समय देने के लिए। आज के Prime TV के शो शख्सियत में हमने बात की Lucknow Bar Association के महामंत्री जीतू सिंह यादव यानी जीतू जी से, जिन्होंने अपनी जर्नी के बारे में हमें बताया। उम्मीद है आपको ये जानकारी काफी पसंद आई होगी। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नई शख्सियत के साथ में। तब तक आप देखते रहिए Prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।